नमस्कार प्रिय छात्रों, Rk classes khargupur के शानदार शिक्षण प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत है। आप लोग थंबनेल को देखकर बहुत ही सही वीडियो पर आए हैं। आज के वीडियो में हम लोग यूपी बोर्ड की कक्षा 10 के लिए हिंदी में कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में बात करेंगे, जो कि इस वर्ष 100% परीक्षा में आना तय है। तो हम लोग इसी पर चर्चा करेंगे और समझेंगे कि किस प्रकार से बोर्ड में अब प्रश्न आते हैं, क्योंकि बहुत सारे बदलाव कर दिए गए हैं परीक्षा से लेकर के और नए-नए तरह के पैटर्न लागू किए गए हैं। हम इस नए पैटर्न को देखेंगे और महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में समझेंगे कि किस प्रकार से प्रश्न आते हैं। हम इस प्रकार से समझेंगे कि बोर्ड परीक्षा में हम 100% मार्क लेकर आ सकें। तो आज के वीडियो में हम इन्हीं सब बातों पे चर्चा करेंगे। तो आइए हम लोग इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि आपका जो ये समय दिया हुआ है 3 घंटे 15 मिनट, ये वही समय दिया गया है, इसमें कोई बदलाव नहीं किया गया है। और पूर्णांक भी सेम दिया गया है, पहले भी पूर्णांक 70 रहता था और आज भी पूर्णांक 70 ही है। और निर्देश इस प्रकार रहेगा, सबसे पहले नंबर पर दिया गया है प्रारंभ के 15 मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पढ़ने के लिए निर्धारित है, यानी पहले आपको जब पेपर दिया जाएगा तो 15 मिनट आपको पेपर को पढ़ने के लिए समय दिया जाएगा। उसके बाद सेकंड नंबर पर दिया गया है प्रश्न पत्र दो खंड आ तथा बा में विभाजित है, यानी आपका प्रश्न पत्र दो खंडों में रहेगा। और तीसरे पॉइंट पर है प्रश्न पत्र के खंड आ में बहुविकल्पीय प्रश्न हैं, जिनमें सही विकल्प का चयन करके ओएमआर सीट पर नीले अथवा काले बाल पेन से सही विकल्प वाले गोले को पूर्ण रूप से काला करें। यानी अब आपको यूपी बोर्ड की कक्षा 10 में परीक्षा देने के लिए ओएमआर सीट का प्रयोग करना होगा। आपको वहां पर ओएमआर सीट दिया जाएगा, जिनमें से आपको जो विकल्प रहेंगे विकल्प को ओएमआर सीट पर भरना होगा। ये बोर्ड परीक्षा में बहुत ही बड़ा बदलाव किया गया है। इसके बाद में चौथा पॉइंट खंड आ में बहुविकल्पीय प्रश्न हेतु प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक निर्धारित है, यानी 20 प्रश्न आपको बहुविकल्पीय में दिए जाएंगे और प्रत्येक के लिए एक एक अंक निर्धारित किए गए हैं। और पांचवें पॉइंट पर दिया गया है ओएमआर सीट पर उत्तर अंकित किए जाने के पश्चात उसे काटे नहीं। इसका मतलब ये है कि जब आप ओएमआर सीट को एक बार भर दें, आप सही भर रहे हैं या गलत भर रहे हैं, जो भी आप भर रहे हैं उसको एक बार भरने के बाद आप उसको काटेंगे नहीं। इसके बाद और निर्देश दिया गया है इरेजर एवं वाइटनर आदि का प्रयोग ना करें। आपको एक बार भरने के बाद इरेजर अथवा वाइटनर का प्रयोग नहीं करना है। और छठवें नंबर पर दिया गया है प्रत्येक प्रश्न के सम्मुख उनके अंक निर्धारित किए गए हैं, मतलब जो अंक हैं प्रत्येक प्रश्न के सामने दिए गए हैं।
तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे बहुविकल्पीय प्रश्न खंड आ को। ये हमारा खंड आ दिया गया है और इसका पूर्णांक है 20, यानी 20 प्रश्न रहेंगे और आपको उसके लिए 20 अंक दिए जाएंगे। तो सबसे पहला बहुविकल्पीय प्रश्न दिया गया है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है बोर्ड परीक्षा की दृष्टि से, बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक हैं? तो ये हमारा सबसे पहला प्रश्न दिया गया है कि बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक हैं। तो सबसे पहले नंबर पर दिया गया है भारतेंदु युग, बी में है द्विवेदी युग, सी में है शुक्ल युग और डी में है शुक्लांतर युग। तो इनमें से आपको जो सही लगता है उस पर टिक कर देंगे। उसके बाद दूसरे नंबर पर दिया गया है चिंतामणि किस विधा की रचना है। विकल्प ए में है निबंध, बी में है कविता, सी में दिया गया है नाटक और डी में दिया गया है कहानी। उसके बाद प्रश्न संख्या तीन पर दिया गया है गबन किसकी रचना है। ये में है मुंशी प्रेमचंद, बी है जयशंकर प्रसाद, सी में है निराला, डी में है हरिकृष्ण प्रेमी। उसके बाद प्रश्न संख्या चार है शुक्ल युग की समयावधि है, मतलब शुक्ल युग की समय सीमा कितनी है। 1936 से 1943 तक, 1919 से 1938 तक। उसके बाद दिया गया है 1900 से 1918 और डी में है उपरोक्त में से कोई नहीं। इसके बाद हमारा प्रश्न संख्या पाँच आ जाता है। प्रश्न संख्या पाँच में दिया गया है कि नीड़ का निर्माण फिर फिर, प्रश्न संख्या पाँच है नीड़ का निर्माण फिर फिर किस विधा की रचना है। ए में दिया गया है जीवनी, बी में है आत्मकथा, सी में है साक्षात्कार अथवा भेंटवार्ता और डी में दिया गया है रेखा चित्र। प्रत्येक प्रश्न के लिए आपको एक एक अंक दिए जाएंगे बहुविकल्पीय प्रश्न में। उसके बाद हम लोग चलेंगे प्रश्न संख्या छः की ओर। हमारा प्रश्न संख्या छः दिया गया है प्रिय प्रवास किस युग की रचना है। ये में दिया गया है द्विवेदी युग, बी में है भारतेंदु युग और सी में है प्रगतिवादी युग और डी में छायावादी युग। इसके लिए भी आपको एक अंक प्रदान किए जाएंगे। उसके बाद प्रश्न संख्या सात है मधुशाला किसकी रचना है। तो ए में रामधारी सिंह दिनकर, बी में हरिऔध, सी में हरिवंश राय बच्चन और डी में सुमित्रा नंदन पंत। इसके बाद हम लोग प्रश्न संख्या आठ की ओर बढ़ेंगे। हमारा प्रश्न संख्या आठ दिया गया है भारत भारती किसकी रचना है। ए में दिया गया है सियाराम शरण गुप्त, बी में मैथिली शरण गुप्त, सी में जयशंकर प्रसाद और डी में महादेवी वर्मा। इसके बाद हमारा प्रश्न संख्या नौ है आधुनिक काल कब से कब तक है।
विकल्प ए में है सन अठारह से अब तक, बी में है सन सोलह सौ तिरालीस ईस्वी से अठारह सौ तिरालीस ईस्वी तक, और सी में है सन 1918 से 1936 तक, डी में है 1936 से 1943 तक। उसके बाद हमारा प्रश्न संख्या 10 दिया गया है, मतिराम किस युग के कवि हैं? तो हमें बताना है कि मतिराम किस युग के कवि हैं। तो ये में है आधुनिक काल, बी में है आदिकाल, सी में भक्ति काल और डी में दिया गया है रीतिकाल। इसके बाद हम आ जाते हैं प्रश्न संख्या 11 पर। हमारा प्रश्न संख्या 11 दिया गया है, हास्य रस का स्थायी भाव है। तो जैसे ये में दिया गया है शोक, बी में दिया गया है रति, सी में दिया गया है हास और डी में है निर्वेद। तो जैसे इसमें हास सही है, हास्य रस का स्थायी भाव हास होता है, तो इसको हम टिक कर देंगे तो आपको इसके एक अंक प्राप्त हो जाएंगे। उसके बाद हमारा बारह प्रश्न नंबर है, सोहत ओढ़े पीठ पत श्याम सलोने गात, मनो नीलमणि शैल पर आपत प्रयोग प्रकाश। उपरोक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? तो हमें इसमें अलंकार बताना है। तो ये में दिया गया है उपमा अलंकार, बी में है उत्प्रेक्षा, सी में रूपक और डी में श्लेष अलंकार है। उसके बाद हमारा प्रश्न संख्या तेरह आ जाता है बहुविकल्पीय वाला, रोला छंद में कुल कितने चरण होते हैं? तो ये में दिया गया है तीन, बी में दो, सी में चार और डी में पाँच। इस प्रकार से हमारा प्रश्न संख्या तेरह, इसमें चार विकल्प दिए गए हैं, चार में से जो सही है उसको आप टिक कर लेंगे, आपको पूरे एक अंक प्राप्त हो जाएंगे। उसके बाद हमारा प्रश्न संख्या चौदह है, आकर्षण शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग किया गया है? तो ये में दिया गया है बी, बी में दिया गया है मान, सी में है अक और डी में आ। प्रश्न संख्या पंद्रह पर है, रचना के आधार पर वाक्य कितने प्रकार के होते हैं? तो विकल्प ए में दो, बी में पाँच, सी में छः और डी में तीन। उसके बाद प्रश्न संख्या सोलह है, पीताम्बर में कौन सा समास है? तो आप लोग बताइए कि पीताम्बर में कौन सा समास है। ये में कर्मधारय, बी में द्वंद्व और सी में बहुव्रीहि और डी में तत्पुरुष समास। इस प्रकार से हमारा प्रश्न संख्या सोलह है। इसके बाद हमारा प्रश्न संख्या सत्रह आ जाता है। प्रश्न संख्या सत्रह में दिया गया आंसू का तत्सम रूप है। ये में है अश्रु, बी में है अंशु, सी में रोना है और डी में आँख। इस प्रकार से हमारा प्रश्न संख्या सत्रह है। अब हम प्रश्न संख्या अट्ठारह की ओर चलते हैं। तो कृतवाच्य में किसकी प्रधानता होती है? इसमें दिया गया है कृतवाच्य में किसकी प्रधानता होती है। तो ए में दिया गया है कर्ता की प्रधानता, बी में कर्म की प्रधानता, सी में भाव की प्रधानता और डी में इनमें से कोई नहीं। इसके बाद हम लोग प्रश्न संख्या उन्नीस को देखेंगे। हमारा प्रश्न संख्या उन्नीस दिया गया है ताभ्या। प्रश्न संख्या उन्नीस में है ताभ्या शब्द में वचन एवं विभक्ति है। तो हमें बताना है कि ताभ्या शब्द में वचन एवं विभक्ति है, तो आप लोग बताइए कि इसमें कौन सा वचन और कौन सी विभक्ति है। तो ये में दिया गया है षष्ठी विभक्ति एक वचन और बी में है सप्तमी विभक्ति द्विवचन और सी में दिया गया है षष्ठी विभक्ति बहुवचन और डी में है चतुर्थी विभक्ति बहुवचन। उसके बाद में प्रश्न संख्या बीस दिया गया है निम्नलिखित में सर्वनाम है। तो हमें प्रश्न संख्या बीस में बताना है कि इसमें कौन सा सर्वनाम है। ए में है मनुष्य, बी में है बचपन और सी में वह दिया गया है, डी में इनमें से कोई नहीं। इस प्रकार से हमारा बहुविकल्पीय प्रश्न समाप्त होता है। बहुविकल्पीय प्रश्न में बीस प्रश्न दिए गए जाते हैं, जिनमें से प्रत्येक के लिए एक एक अंक निर्धारित है। यदि आप बीसों प्रश्न करते हैं तो आपको बीस अंक पूर्ण रूप से मिल जाएंगे। इसके बाद इसके बाद हम आते हैं वर्णनात्मक प्रश्न पर। हमारा वर्णनात्मक प्रश्न खंड बा में दिया गया है, जो कि पचास नंबर के लिए है। कुल मिला के प्रश्न सत्तर नंबर के आएंगे। बीस बहुविकल्पीय के हो गए और बीस वर्णनात्मक प्रश्न के हो गए। खंड आ में बीस नंबर का और खंड बा में पचास नंबर का। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि खंड बा का पहला प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो हमें एक गद्यांश दिया जाएगा। कक्षा दस की बोर्ड परीक्षा में हिंदी में हमें एक गद्यांश दिया जाएगा जो कि छः अंकों के लिए रहेगा और उसमें तीन प्रश्न आपको करने रहेंगे और प्रत्येक प्रश्न के लिए आपको दो अंक प्रदान किए जाएंगे। तो यहाँ पर दिया गया है यह कोई बात नहीं है, दिया गया है यह कोई बात नहीं है कि एक स्वभाव और रुचि के लोगों में ही मित्रता हो सकती है। समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं। जो गुण हम में नहीं है, जो गुण हम में नहीं है, हम चाहते हैं कि ऐसा कोई मित्र मिले जिसमें वे गुण हों। चिंताशील मनुष्य प्रफुल्लित चित्त का साथ ढूंढता है, निर्बल बलि का धीर उत्साही का उच्च आकांक्षा वाला चंद्रगुप्त युक्त और उपाय के लिए चाणक्य का मुंह ताकता था। नीति विशारद अकबर मन बहलाने के लिए बीरबल की ओर देखता था। तो ये हमारा एक गद्यांश दिया गया है। आप लोग को बताना है कि ये गद्यांश किस पाठ से दिया गया है। तो वही इसमें प्रश्न पूछा गया है। पहला प्रश्न है कि उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो सबसे पहले हमें इस पाठ को पढ़ना होगा। हम इस पाठ को पढ़ेंगे तो हमें पता चलेगा कि ये किस पाठ से दिया गया है। और दूसरे नंबर पर दिया गया है गद्यांश के रेखांकित अंक की व्याख्या करना है। तो इसमें रेखांकित अंश यहाँ से लेकर के और यहाँ तक दिया गया है, इसकी हमें व्याख्या करना है। इसके बाद में तीसरा प्रश्न हमसे पूछा गया है, लेखक के अनुसार समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे की ओर क्यों आकर्षित होते हैं। इतना हमारा खंड बा का प्रश्न संख्या एक हो जाता है और इसमें अथवा करके भी दिया गया है। इसका मतलब ये है कि आप ऊपर वाला प्रश्न करें, मतलब आप इसको करें ये वाला, या फिर इसको कर सकते हैं, दोनों में से एक कर सकते हैं। दोनों में एक करना है, आपको बराबर अंक दिए जाएंगे। इसमें दिया गया है कि हे भगवान, तब तक के लिए विपद के लिए इतना आयोजन परम पिता की इच्छा के विरुद्ध, इतना साहस पिताजी, क्या भीख ना मिलेगी? क्या कोई हिंदू भूपृष्ठ पर ना बचा रह जाएगा? जब ब्राह्मण को दो मुट्ठी अन्न ना दे सके, यह असंभव है। फेर दीजिए पिताजी, मैं कांप रही हूँ। इसकी चमक आंखों को अंधा बना रही है। इस प्रकार से हमारा प्रश्न दिया गया है और इसका हमें संदर्भ लिखना है। तो इसका हम लोग संदर्भ लिखेंगे। जब इस पाठ को आप पढ़ेंगे तो इसका संदर्भ आपको समझ में आ जाएगा। इसके बाद सेकंड नंबर पर है गद्यांश की रेखांकित अंक का भाव स्पष्ट कीजिए। और तीसरे प्रश्न में पूछा गया है ममता द्वारा किस कार्य को ईश्वर की इच्छा के विरुद्ध बताया गया है। इसके बाद हमारा प्रश्न संख्या दो आ जाता है, दिए गए पद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों का उत्तर दीजिए। यहाँ पर पद्यांश दिए गए हैं, उनमें से तीन प्रश्नों के हमें उत्तर देना है। हमारा पद्यांश दिया गया है, चरण कमल बंदो हरिराई, जाकी कृपा पंगु गिर लेहो, अंधे को सब कुछ दर्शाई, बहिरो सुने गूंग पुनि बोले, रंक चले सिर छत्र धराई, सूरदास स्वामी करुणामय, बार बार बंदो ती पाई। इस प्रकार से हमारा ये पद्य का दिया गया है और इसमें प्रश्न पूछ रहा है। इसमें जो प्रश्न पूछ रहा है, तीन प्रश्न के उत्तर देना है। इसमें सबसे पहले हमसे पूछ रहा है उपयुक्त पद्यांश का संदर्भ लिखिए। उसके बाद दूसरे नंबर पर कह रहा है रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो इसमें रेखांकित अंश कौन सा है? तो इसमें रेखांकित अंश दिया गया है, बहिरो सुने गूंग पुनि बोले, रंग चले सिर छत्र धराई। इसका हमें व्याख्या करना है। इसके बाद कह रहा है कि उपयुक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार है, तो हमें इसका अलंकार बताना है। यदि हम इस पद्य को नहीं कर पाते हैं, इस पद्यांश को नहीं कर पाते हैं, यदि आपको नहीं आता है तो आप इस वाले पद्यांश को कर सकते हैं, अथवा लगा के दिया गया है। सुनि सुंदर बैन सुधारस साने सयानी है, जानकी जानी भली, तिरछे कर नयन तिने, समुझाए कछु मुस्काए चली, तुलसी ते अवसर से ही रावे, अवलोकित लोचन लाहु अली, अनुराग तड़ाग से भानु उदय, बिहसी मनु मंजुल कंज कली। यदि आप ऊपर वाले का नहीं कर पा रहे हैं संदर्भ सहित व्याख्या, तो आप लोग इसका संदर्भ सहित व्याख्या करेंगे, दो में से एक का करेंगे। इसमें प्रश्न पूछ रहा है कि उपयुक्त पद्यांश का संदर्भ लिखिए और दूसरे नंबर पर है रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो इसमें रेखांकित अंश जो दिया गया है हमें उसकी व्याख्या करना है। हमारा रेखांकित अंश यही दिया गया है, अनुराग तड़ाग में भानुदय बिगसी मनु मंजुल कंज कली, इसका हमें व्याख्या करना है। इसके बाद हमारा प्रश्न संख्या तीन आ जाता है। इसके बाद हमारा प्रश्न संख्या तीन दिया गया है, दिए गए संस्कृत गद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना है। तो हमारा गद्यांश दिया गया है, ऐसा नगरी भारतीय संस्कृते संस्कृत भाषायाश्च केन्द्रस्थलमस्ति इति यो संस्कृत वाम पश्च संस्कृतेश आलोका सर्वत्र प्रसृता। मुगल युवराजा दारा शिकोह अत्रागत्य भारतीय दर्शन शास्त्राणाम अध्ययनम् अकरोत्। सतेषां ज्ञानेन तथा प्रभाविता अभवत यत् तन उपनिषदाम अनुवादा पारसी भाषायाम करिता। अंश दिया गया है, हमें इसका संदर्भ लिखना है और अनुवाद करना है। अगर आप इसको करने में असमर्थ हैं तो आप इस वाले को अथवा वाले को कर सकते हैं। हमारा अथवा वाला दिया गया है, मानव जीवनस्य संस्करणम संस्कृता अस्माकं पूर्वजा मानव जीवन संस्कृतम महांतम प्रयत्नम अकुर्वन्। तो अस्माकं जीवनस्य संस्करणाय यानि आचारान् विचारान् च आदर्शनम तत् सर्वम अस्माकं संस्कृता। हमें इसका संदर्भ लिखना है और इसकी व्याख्या करना है। इसके लिए हमें पांच अंक प्रदान किए जाएंगे। इसके बाद हमारा प्रश्न संख्या चार आ जाता है। प्रश्न संख्या चार में दिया गया है, दिए गए संस्कृत पद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना है। तो संदर्भ के लिए आपको दो अंक और अनुवाद के लिए तीन अंक प्रदान किए जाएंगे। कुल मिला के आपको पांच अंक प्रदान किए जाएंगे। तो हम इसका संदर्भ और व्याख्या लिखेंगे। तो यहाँ पर दिया गया है, मानम हित्वा प्रियो भवत, क्रोधम हित्वा न शोचति, कामम हित्वार्थवान भवति, लोभम हित्वा सुखी भवेत्। इसका हमें संदर्भ लिखना है और इसका अनुवाद करना है। उसके बाद अथवा लगा के दिया गया है, यदि आप इसको नहीं कर पा रहे हैं तो इसको कर सकते हैं, दोनों में से एक को करना है। तो इसमें दिया गया है, सर्वे भवन्ति सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। हमें इसका संदर्भ और व्याख्या लिख देना है, तो आपको पांच अंक प्राप्त हो जाएंगे। इसके बाद में प्रश्न संख्या पांच पर दिया गया है, अपने पठित खंडकाव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक का उत्तर दीजिए। यानी अलग अलग जिलों के लिए अलग अलग खंडकाव्य दिए जाते हैं, तो सभी लोग अपने अपने जिले के खंडकाव्य को लिखेंगे। तो सबसे पहले नंबर पर खंडकाव्य दिया गया है, मुक्तिदूत खंडकाव्य के आधार पर गांधी जी का चरित्र चित्रण कीजिए। या तो आप ये कर सकते हैं या आप इसमें से ये कर सकते हैं, दोनों में से एक को करना है, दोनों नहीं करना है। लिखा है कि प्रश्नों में से किसी एक का उत्तर देना है, तो अलग अलग जिले के लिए अलग अलग खंडकाव्य दिए जाते हैं। और खा में दिया गया है, ज्योति जवाहर खंडकाव्य की कथावस्तु संक्षेप में लिखिए। उसके बाद सेकंड नंबर पर है, ज्योति जवाहर खंडकाव्य के आधार पर जवाहरलाल नेहरू का चरित्र चित्रण कीजिए। और गा में दिया गया है, मेवाड़ मुकुट खंडकाव्य के द्वितीय सर्ग लक्ष्मी का सारांश लिखिए। और गा का दूसरा है, मेवाड़ मुकुट खंडकाव्य के आधार पर दौलत का चरित्र चित्रण कीजिए। उसके बाद हमारा घा में आ जाता है प्रश्न संख्या घा में अग्रपूजा खंड काव्य की कथास्तु संक्षेप में लिखिए। या आप इसको करिए या इसको करिए, दो में से एक को ही करना है। इसका दूसरा दिया गया है अग्रपूजा खंड काव्य के आधार पर युधिष्ठिर का चित्रांकन कीजिए। और अंगा में दिया गया है जय सुभाष खंड काव्य के आधार पर नायक का चरित्र चित्रण कीजिए। और दूसरे नंबर पर दिया गया है जय सुभाष खंड काव्य के प्रथम सर्ग का कथानक लिखिए। और चा में दिया गया है मातृभूमि के लिए खंडकाव्य के संकल्प सर्ग का सारांश लिखिए। और चा का दूसरा दिया गया है मातृभूमि के लिए खंडकाव्य के आधार पर चंद्रशेखर आजाद का चरित्र चित्रण कीजिए। उसके बाद में प्रश्न संख्या छह पर दिया गया है कर्ण खंडकाव्य में धूत सभा में द्रौपदी सर्ग का सारांश लिखिए। और दूसरे में दिया गया है कर्ण खंडकाव्य के आधार पर श्री कृष्ण का चरित्र चित्रण कीजिए। और जा में दिया गया है कर्मवीर भरत खंडकाव्य के आधार पर कैकेयी का चरित्र चित्रण कीजिए। और जा का दूसरा दिया गया है कर्मवीर भरत खंडकाव्य के आगमन पर सर्ग की कथास्तु लिखिए। और झा में दिया गया है तुमुल खंडकाव्य के आधार पर लक्ष्मण का चरित्र चित्रण कीजिए। और झा का दूसरा दिया गया है तुमुल खंडकाव्य में राम मिलाप और सौमित्र का उपचार सर्ग की कथा संक्षेप में लिखिए। इस प्रकार से हमारा ये खंडकाव्य हो जाता है। ये जो खंडकाव्य दिया गया है अलग अलग जिले के लिए खंडकाव्य होता है। जैसे मुक्तिदूती किसी दूसरे जिले के लिए है और ज्योति जवाहर किसी दूसरे जिले के लिए है, मतलब अलग अलग जिले के लिए अलग अलग खंडकाव्य होता है। तो सभी लोग अपने अपने जिले का खंडकाव्य लिखेंगे। इसके बाद हमारा प्रश्न संख्या छह का में दिया गया है, दिए गए लेखकों में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय लिखते हुए उनकी प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए। तो हमें प्रश्न संख्या छः के का में जीवन परिचय लिखना रहेगा। हमें तीन जीवन परिचय दिए जाएंगे। जैसे यहाँ पर दिया गया है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जयशंकर प्रसाद, आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो इनमें से एक का जीवन परिचय आपको लिखना है और उनकी कुछ रचनाएं लिखनी है। इतना लिखने पर आपको पाँच अंक प्रदान किए जाएंगे। जीवन परिचय के लिए आपको तीन अंक और उनकी रचना लिखने के लिए आपको दो अंक प्रदान किए जाएंगे। इसके बाद में आ जाता है प्रश्न संख्या छः के का में जैसे आप लेखक का जीवन परिचय लिख चुके हैं तो आपको कवि का भी जीवन परिचय लिखना होगा। कवि जीवन परिचय में है, दिए गए कवियों में से किसी एक का जीवन परिचय देते हुए उनकी एक प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए। जैसे सबसे फर्स्ट में है गोस्वामी तुलसीदास, सुमित्रा नंदन पंत, महाकवि सूरदास। तो इसमें तीन जीवन परिचय दिया गया है और तीनों ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। आप लोग इनका जीवन परिचय याद कर लीजिएगा, 100% बोर्ड परीक्षा में आएगा। इसके बाद प्रश्न संख्या सात पर दिया गया है, अपनी पाठ्य पुस्तक से कंठस्थ कोई एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो। यहाँ पर हम आपको दिखाना चाहेंगे कि यहाँ पर दो श्लोक दिए गए हैं, उन श्लोकों को आपको नहीं लिखना है। यदि आप उस श्लोक को लिखेंगे तो आपको नंबर नहीं दिया जाएगा। ये दो श्लोक आप नहीं लिखेंगे, आप उस श्लोक को लिखेंगे जो आपके पेपर में ना आया हो। तो इस प्रकार से हम लोग प्रश्न संख्या सात का उत्तर देंगे, वही श्लोक लिखेंगे जो पेपर में ना आया हो। उसके बाद हमारा प्रश्न संख्या आठ दिया गया है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर संस्कृत में दीजिए। तो यहाँ पर हमें चार प्रश्न दिए गए हैं, जिनमें से हमें केवल दो का उत्तर लिखना है। पहले नंबर पर प्रश्न है, भारतीय संस्कृति मूलम किम अस्ति, और दूसरे नंबर पर है भा और दूसरे नंबर पर है पुरुराज का आसीत। तीसरे नंबर पर दिया गया है चंद्रशेखर का आसीत, और चौथे नंबर पर दिया गया है बीरा केन पूजिते। इनमें से आपको दो प्रश्नों के उत्तर देने हैं। जब आप इन दो प्रश्नों के उत्तर देंगे तो आपको प्रत्येक प्रश्न के लिए एक एक अंक दिए जाएंगे, यानी आपके यहाँ पर दो अंक हो जाएंगे। इसके बाद हमारा प्रश्न संख्या नौ हो जाता है। इसमें दिया गया है निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखिए। तो इसमें आपको चार टॉपिक दिए जाएंगे। जैसे सबसे पहले नंबर पर दिया गया है पर्यावरण संरक्षण के उपाय, और दूसरे नंबर पर दिया गया है आतंकवाद कारण एवं निवारण, और तीसरे नंबर पर दिया गया है जनसंख्या लाभ हानि, और चौथे नंबर पर है नारी सशक्तिकरण। इन चारों निबंधों में से चारों निबंध मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं। इनमें से चार के चारों बोर्ड परीक्षा में आएंगे गारंटी के साथ। आप लोग इनमें से चारों को तैयार कर लीजिएगा और किसी एक को लिख दीजिएगा। इसके बाद में प्रश्न संख्या दस में है और लास्ट प्रश्न है, अपनी रुचियों का उल्लेख करते हुए अपने मित्र को एक पत्र लिखना है।
आप अपनी रुचि का उल्लेख करते हुए अपने हिसाब से अपने मित्र को एक पत्र लिखेंगे। फिर अथवा करके लिखा है, उत्तर मध्य रेलवे को एक शिकायती पत्र लिखिए जिसमें टिकट निरीक्षक द्वारा किए गए अभद्र व्यवहार का उल्लेख हो। तो दूसरे नंबर पर मतलब अथवा करके दिया गया है कि आप रेलवे को पत्र लिखिए किसके खिलाफ, टिकट निरीक्षक के खिलाफ, कि उसने आपसे अच्छा व्यवहार नहीं किया है, इसके लिए आप शिकायती पत्र लिखिए। इस प्रकार से 10 प्रश्न दिए जाएंगे बोर्ड परीक्षा में और आपको अपने हिसाब से जिस प्रकार से बताया गया उस प्रकार से करना है। यदि आप इस प्रकार से प्रश्नों को तैयार करेंगे तो आपको 100 में से 100 मार्क प्रदान किए जाएंगे, आपका एक भी नंबर कट नहीं किया जाएगा। इस प्रकार से वर्ष 2024 में बोर्ड परीक्षा में प्रश्नों को पूछा जाना है। तो आप लोग बेहतर तरीके से प्रश्नों को देख लीजिए और उसके बाद उसका उत्तर तैयार कर लीजिए। इसके बाद हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।